नमस्ते बच्चों, हिंदी की क्लास में आपका स्वागत है। आज हम इस क्लास में पाठ तीन, जिसका नाम है अप्पू के साथ ढाई साल। बच्चों, अप्पू के साथ ढाई साल इस कहानी के लेखक सत्यजीत राय हैं। इनके द्वारा अप्पू के साथ ढाई साल कहानी की रचना की गई है। सबसे पहले हम इस पाठ में सत्यजीत राय, जो इस कहानी के लेखक हैं, इनके परिचय के बारे में जानेंगे। उसके बाद बच्चों हम इस कहानी को पढ़ेंगे। तो हम अब शुरू करते हैं सत्यजीत राय के परिचय को। इनका जन्म 1921 कोलकाता, पश्चिमी बंगाल में हुआ था। इनकी प्रमुख फ़िल्में अपराजिता, अप्पू का संसार, जलसागर, देवी चारुलता, महानगर, गोपी गायन, बांका बायन, पथेर पांचाली, शतरंज के खिलाड़ी, सदगति इत्यादि हैं। प्रमुख रचनाएँ प्रोफेसर शंकु के कारनामे, सोने का किला, जहांगीर की स्वर्ण मुद्रा, बादशाही अंगूठी आदि। इनको सम्मान भी मिले हैं, जिनमें फ्रांस का लेजेंड डी ऑनर, पूरे जीवन की उपलब्धियों पर ऑस्कर और भारत रत्न सहित फ़िल्म जगत का हर महत्वपूर्ण सम्मान इन्हें प्राप्त हुआ है। इनकी मृत्यु उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। भारतीय सिनेमा को कलात्मक ऊंचाई प्रदान करने वाले फिल्मकारों में सत्यजीत राय अगली कतार में हैं। बच्चों, ये फिल्मकार के साथ साथ लेखक भी रह चुके हैं। इनके द्वारा कई रचनाएँ रची गई हैं, जिनके नाम हमने अभी देखे। इनके निर्देशन में पहली फ़िल्म पंथेर पांचाली, जो कि बांग्ला भाषा में थी और यह 1955 में प्रदर्शित हुई।
उसने राय को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिष्ठा प्राप्त करने वाला भारतीय निर्देशक बना दिया। इनकी फ़िल्मों की कुल संख्या तीस के लगभग है। इन फ़िल्मों के ज़रिए इन्होंने फ़िल्म विधा को समृद्ध ही नहीं किया, बल्कि इस माध्यम के बारे में निर्देशकों और आलोचकों के बीच एक समझ विकसित करने में भी अपना योगदान दिया। ध्यान देने की बात है कि इनकी ज़्यादातर फ़िल्में साहित्य कृतियों पर आधारित है। बच्चों, अप्पू के साथ ढाई साल नामक संस्करण पथेर पांचाली फ़िल्म के अनुभवों से संबंधित हैं, जिसका निर्माण भारतीय फ़िल्म के इतिहास में एक बहुत बड़ी घटना के रूप में दर्ज है। इस, इससे फ़िल्म के सृजन और उसके व्याकरण से संबंधित कई बारीकियों का पता चलता है। यही नहीं, जो फिल्मी दुनिया हमें अपने ग्लैमर से चुथियाती हुई जान पड़ती है, उसका एक ऐसा सच हमारे सामने आता है जिसमें साधनहीनता के बीच अपनी कला दृष्टि को साकार करने का संघर्ष भी है। इस पाठ का भाषांतर बांग्ला मूल से विलास गीते ने किया है। किसी फिल्मकार के लिए उसकी पहली फ़िल्म एक अबूझ पहेली होती है, बनने या न बन पाने की अमूर्त शंकाओं से घिरी होती है। फ़िल्म पूरी होती है तो फिल्मकार जन्म लेता है। अपनी पहली फ़िल्म की रचना के दौरान हर फिल्मकार का अनुभव संसार इतना रोमांचकारी होता है कि वह उसके जीवन में बचपन की स्मृतियों की तरह हमेशा जीवन बना रहता है। इस अनुभव संसार में दाखिल होना उस बेहतरीन फ़िल्म से गुजरने से कम नहीं है। बच्चों, यह फ़िल्म जिसका नाम है अप्पू के साथ ढाई साल, यह संस्करण हम पढ़ेंगे। इसमें हम देखेंगे कि पथेर पांचाली फ़िल्म की शूटिंग चल रही होती है, यानी यह फ़िल्म का नाम है पथेर पांचाली। पथेर पांचाली यानी पथेर का मतलब पथ का गीत। पथेर पांचाली का मतलब क्या हुआ? पथ का गीत। यह बांग्ला बांग्ला भाषा का शब्द है।
तो यह फ़िल्म 1955 में बांग्ला भाषा में बनी। ढाई साल इस फ़िल्म को बनने में लगे। उन्हें इस फ़िल्म बनाने में कौन कौन सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, यह फ़िल्म बनने में ढाई साल क्यों लगे और किन किन आधार पर या फिर किन किन परिस्थितियों में इन्होंने इस फ़िल्म को पूरा किया, यह हम इस पाठ में देखेंगे, इसका अध्ययन करेंगे। सभी बच्चे अपनी अपनी पुस्तक में ध्यान दें। बच्चों, पाठ का नाम है अप्पू के साथ ढाई साल। हम पाठ की यानी कहानी की शुरुआत करते हैं। पथेर पांचाली फ़िल्म की शूटिंग का काम ढाई साल तक चला। इस ढाई साल के कालखंड में हर रोज तो शूटिंग होती नहीं थी। कालखंड का मतलब बच्चों, समय का एक हिस्सा, यानी यह कौन कह रहा है? यह सत्यजीत जी कह रहे हैं कि कहानी की शूटिंग जो है वो रोज़ तो चलती नहीं थी, किसी समय शूटिंग चलती थी और किसी समय नहीं चलती थी। तो मैं तब एक विज्ञापन कंपनी में नौकरी करता था। नौकरी के काम से जब फुर्सत मिलती थी तब शूटिंग करता था। मेरे पास उस समय पर्याप्त पैसे भी नहीं थे। पैसे खत्म होने के बाद फिर से पैसे जमा होने तक शूटिंग स्थगित रखनी पड़ती थी। स्थगित यानी रोक की रखनी पड़ती थी। कुछ समय के लिए शूटिंग को रोक दिया जाता था। तो हमने देखा कि अप्पू के साथ ढाई साल यानी कि इस फ़िल्म को बनने में ढाई साल लगे। तो पहला कारण यह हो सकता है या पहला कारण यह है कि पैसों के अभाव के कारण लेखक ये जो हैं वो एक नौकरी विज्ञापन कंपनी में नौकरी करते थे। जब भी उन्हें फुर्सत मिलती और पैसा जमा हो जाता तो वह शूटिंग शुरू कर देते थे। आगे देखते हैं, शूटिंग का आरंभ करने से पहले फ़िल्म में काम करने के लिए कलाकार इकट्ठा करने का एक बड़ा आयोजन हुआ। विशेषकर अप्पू की भूमिका निभाने के लिए छह साल का लड़का मिल ही नहीं रहा था। बच्चों, किसी भी फ़िल्म के लिए उसमें कलाकारों की ज़रूरत पड़ती है और कलाकार अच्छे से अच्छे होने चाहिए। तो इस फ़िल्म में भी छः साल के बच्चे की, एक लड़के की ज़रूरत थी, लेकिन वह मिल नहीं रहा था।
आखिर मैंने अखबार में उस संदर्भ में एक इश्तहार दिया, यानी एक विज्ञापन दिया कि मुझे एक सा, छः साल की लड़की की ज़रूरत है। रास बिहारी एवेन्यू की एक बिल्डिंग में मैंने एक कमरा भाड़े पर लिया था, यानी कि किराए पर। वहाँ पर बच्चे इंटरव्यू के लिए आते थे, बहुत से लड़के आए, लेकिन अप्पू की भूमिका के लिए मुझे जिस तरह का लड़का चाहिए था वैसा एक भी नहीं था। एक दिन एक लड़का आया, उसकी गर्दन पर लगा पाउडर देखकर मुझे शक हुआ। नाम पूछने पर नाजुक आवाज़ में वह बोला, टिया। उसके साथ आए उसके पिताजी से मैंने पूछा, क्या अभी अभी इसके बाल कटवा कर यहाँ ले आए हैं? वे सज्जन पकड़े गए, सच छिपा नहीं सके, बोले, असल में यह मेरी बेटी है। अप्पू की भूमिका मिलने की आशा से इसके बाल कटवा कर आपके यहाँ ले आया हूँ। बच्चों, समझे आप क्या समझे इससे कि एक महाशय जी उनकी लड़की को अपने बाल कटवा कर लड़का यानी अप्पू की ज़रूरत थी, एक लड़के को ज़रूरत थी लेखक को, तो वो अपने बाल उस लड़की के बाल कटवा कर उसके पास ले आते हैं, लेकिन सच पता चल जाता है। विज्ञापन देखकर यानी विज्ञापन देखकर भी अप्पू की भूमिका के लिए सही तरह का लड़का न मिलने के कारण मैं तो बेहाल हो गया। बच्चों, लेखक का कहना है कि उन्होंने विज्ञापन भी दिए कि उन्हें छः वर्ष के लड़के की ज़रूरत है, लेकिन वे नाकामयाब रहे, उन्हें नहीं मिला जैसा उन्हें लड़का चाहिए था। आखिर एक दिन मेरी पत्नी छत से नीचे आकर मुझसे बोली, पास वाले मकान की छत पर एक लड़का देखा, जरा उसे बुलाइए तो। आखिर हमारे पड़ोस के घर में रहने वाला लड़का सुबीर बनर्जी ही पथेर पांचाली में अप्पू बना। फिल्म का काम आगे भी ढाई साल चलने वाला है, इस बात का अंदाज़ा मुझे पहले नहीं था। इसलिए जैसे जैसे दिन बीतने लगे वैसे वैसे मुझे डर लगने लगा। यानी लेखक कह रहे हैं कि उन्हें एक लड़का उनके पास की बिल्डिंग से मिल गया, लेकिन उन्हें यह अंदाज़ा नहीं था कि उन्हें यह फिल्म बनाने में ढाई साल लगेंगे और जैसे जैसे वक्त बीतता जाता उन्हें डर लगने लगा। अप्पू और दुर्गा की भूमिका निभाने वाले बच्चे अगर ज़्यादा बड़े हो गए तो फिल्म में वह दिखाई देगा, लेकिन मेरी खुशकिस्मती से उस उम्र में जि, बच्चे जितने बढ़ते हैं उतने अप्पू और दुर्गा की भूमिका निभाने वाले बच्चे नहीं बढ़े।
इंदिरा ठाकुरिन की भूमिका निभाने वाली 80 साल उम्र की चुन्नी बाला देवी ढाई साल तक काम कर सकी, यह भी मेरे सौभाग्य की बात थी। शूटिंग की शुरुआत में ही एक गड़बड़ हो गई। अप्पू और दुर्गा को लेकर हम कलकत्ता से सत्तर मील पालसीट नाम के एक गाँव गए। वहाँ रेल लाइन के पास काश फूलों से भरा एक मैदान था। अप्पू और दुर्गा पहली बार रेलगाड़ी देखते हैं। इस सीन की शूटिंग हमें करनी थी। यह सीन बहुत ही बड़ा था। एक दिन में उसकी शूटिंग पूरी होना नाम, नामुमकिन था। कम से कम दो दिन लग सकते थे। पहले दिन जगद्धात्री पूजा का त्योहार था। दुर्गा के पीछे पीछे दौड़ते हुए अप्पू काश फूलों के वन में पहुँचता है। सुबह शूटिंग शुरू करके शाम तक अपने सीन का आधा भाग चित्रित किया। निर्देशक, छायाकार, छोटे अभिनेता, अभिनेत्री, हम सभी इस क्षेत्र में नवागत होने के कारण थोड़े बोराए हुए ही थे। बाकी का सीन बाद में चित्रित करने का निर्णय लेकर हम घर पहुँचे कि बाद का थोड़ा सीन हम बाद में करेंगे। सात दिन बाद शूटिंग के लिए उस जगह तो वह जगह हम पहचान ही नहीं पाए। लगा ये कहाँ आ गए हैं हम, कहाँ गए वे सारे काश फूल। बीच के सात दिनों में जानवरों ने वे सारे काश फूल खा डाले थे। अब अगर हम उस जगह बाकी आधे सीन की शूटिंग करते तो पहले आधे सीन के साथ उसका मेल कैसे बैठता, क्योंकि पहले तो वहाँ पर बहुत सारे काश फूल थे और अब वे काश फूल नहीं थे, तो पहले की शूटिंग और अब की शूटिंग में मेल नहीं खाता। उसमें से कंटिन्यूटी नदारद हो जाती। उस सीन के बाकी अंश की शूटिंग हमने उसके अगले साल शरद ऋतु में जब फिर से वह मैदान काश फूलों से भर गया तब की। उसी समय रेलगाड़ी के भी शॉट्स लिए, लेकिन रेलगाड़ी के इतने शॉट्स थे कि एक रेलगाड़ी से काम नहीं चला। एक के बाद एक तीन रेलगाड़ियों को हमने शूटिंग के लिए इस्तेमाल किया। सुबह से लेकर दोपहर तक कितनी रेलगाड़ियाँ उस लाइन पर से जाती हैं, यह पहले ही टाइम टेबल देखकर जान लिया था। हर एक ट्रेन एक ही दिशा से आने वाली थी। जिस स्टेशन से वे रेलगाड़ियाँ आने वाली थी, उस स्टेशन पर हमारी टीम के अनिल बाबू थे।
रेलगाड़ी स्टेशन से निकलते समय अनिल बाबू भी इंजन ड्राइवर की केबिन में चढ़ते थे, क्योंकि गाड़ी के शूटिंग की जगह के पास आते ही बॉयलर में कोयला डालना ज़रूरी था, ताकि काला धुआँ निकले। सफ़ेद काश फूलों की पृष्ठभूमि पर अगर काला धुआँ नहीं आया तो दृश्य कैसे अच्छा लगेगा। पंथेर पांचाली फ़िल्म में जब यह सीन दिखाई देता है, तब दर्शक पहचान नहीं पाते कि उस सीन में हमने तीन अलग अलग रेलगाड़ियों का इस्तेमाल किया है। आज के डीजल और बिजली पर चलने वाले इंजनों के युग में वह दृश्य उस प्रकार से हम चित्रित न कर पाते। आर्थिक अभाव के कारण बहुत दिनों तक हम, हमें अलग अलग समस्याओं से जूझना पड़ा। एक उदाहरण देता हूँ। लेखक उदाहरण दे रहा है कि किस तरह से वे आर्थिक परिस्थितियों से जूझे। लेखक खुद भी जब शूटिंग नहीं चलती थी तो वो एक विज्ञापन कंपनी में कार्य करते थे। मूल उपन्यास में अप्पू और दुर्गा के भूलो नामक पाल, पालतू कुत्ते का उल्लेख है। गाँव से ही हमने एक कुत्ता प्राप्त किया और वह भी हमसे ठीक बर्ताव करने लगा। फ़िल्म में एक दृश्य ऐसा है, अप्पू की माँ सर्वजया अप्पू को भात खिला रही है। फूलो भूलो कुत्ता दरवाजे के सामने आँगन में बैठकर अप्पू का भात खाना देख रहा है। बच्चों, लेखक का कहना क्या है यहाँ कि अप्पू को उसकी माँ भात खिलाई, खिला रही होती है और कुत्ता दरवाजे पर बैठकर अप्पू को देखता है। अप्पू के हाथ में छोटे तीर कमान है, खाने में उसका पूरा ध्यान नहीं है। वह माँ की ओर पीठ करके बैठा हुआ है, वह तीर कमान खेलने के लिए उतावला है। अप्पू खाते खाते ही कमान से तीर छोड़ता है, उसके बाद खाना छोड़कर तीर वापस लाने के लिए जाता है। बच्चों, हमने घर में देखे होंगे छोटे बच्चे किस तरह से नाटक करते हैं और माँ पीछे पीछे दौड़ के उन्हें खिलाती है। तो इस तरह से अप्पू भी कर रहा है। सर्वजया बाएँ हाथ में वह थाली और दाहिने हाथ में निवाला लेकर बच्चे के पीछे दौड़ती हैं, लेकिन बच्चे के भाव देखकर जान जाती हैं कि वह अब कुछ नहीं खाएगा। भूलो कुत्ता भी खड़ा हो जाता है, उसका ध्यान सर्वजया के हाथ में जो भात की थाली है उसकी ओर है। इसके बाद वाले शॉट में हमें ऐसा दिखाना था कि सर्वजया थाली में बचा भात एक गमले में डाल देती है और भूलो वह भात खाता है।
लेकिन वह शॉट हम उस दिल, दिन ले नहीं सके, क्योंकि सूरज की रोशनी खत्म हुई और उसी के साथ हमारे पास जो पैसे थे वे भी खत्म हुए। छः महीने बाद फिर से पैसे इकट्ठे होने पर हम फिर बोडाल गाँव में उस सीन का बाकी अंश चित्रित करने के लिए गए, लेकिन वहाँ जाने पर समाचार पत्र मिला कि भूलो कुत्ता अब इस दुनिया में नहीं है, अब क्या होगा। बच्चों, जिस तरह से भूलो ने उस शॉट दिखाया था भूलो का, जो एक कुत्ता था, अब छः महीने के बाद फिर से वे वहाँ आते हैं तो वो कुत्ता जो है वो मर चुका होता है। खबर मिली कि भूलो जैसा दिखने वाला और एक कुत्ता गांव में है, अब लाहो पकड़ के उस कुत्ते को। अब ऐसा कुत्ता लाने गए। सचमुच यह कुत्ता भूलो जैसा ही दिखता था, पहले जैसा कुत्ता था वैसा ही यह दिखता था। वह भूलो से बहुत ही मिलता जुलता था। उसके शरीर का रंग तो भूलो जैसा बादामी था ही, उसकी दुम का छोर भी भूलो के दुम की छोर जैसा ही सफ़ेद था। आखिर यह फेंका हुआ भात उसने खाया और हमारे उस दृश्य की शूटिंग पूरी हुई। फिल्म देखते समय यह बात किसी के भी ध्यान में नहीं आती कि एक ही सीन में हमने भूलो की भूमिका दो दो अलग कुत्तों से काम लिया है। बच्चों, हमने देखा इस कहानी में कि किस तरह से लेखक जो पैसों के अभाव में शूटिंग जो फिल्म की चल रही होती है उसमें बहुत ज़्यादा समय लग जाता है। छः महीने, तीन महीने बीच का समय ज़्यादा लगता है। इस वजह से यह शूटिंग जो फिल्म जो होती है उसको बनने में बहुत ज़्यादा समय लगता है। अब आगे इस कहानी में क्या होता है, क्या लेखक इस फिल्म को पूरी कर पाता है, उस फिल्म को पूरी करने के लिए कौन-कौन सी परिस्थितियों से उसे जूझना पड़ेगा, यह हम भाग दो में देखेंगे। धन्यवाद।